शिव जी के त्रिशूल पे टिका देवों की भूमि है Varanasi. Varanasi एक ऐसा शहर जहां मां गंगा की असीम कृपा बरसती है। भारत में आगरा के ताजमहल के बाद सबसे ज्यादा पर्यटक Varanasi के घाट और सारनाथ स्तूपा देखने ही आते हैं। Varanasi का नाम दो नदियों के नामों से मिलकर बना है, पहली है वरुणा और दूसरी है अस्सी, अर्थात Varanasi. पुरानी मान्यताओं के अनुसार जो इंसान अपनी आखिरी सांसें Varanasi के गंगा के घाट पे लेता है उसे मोक्ष की प्राप्ति जरूर होती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनुज बंसल और आपका Anuj Bucket में स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको Varanasi शहर के बारे में पूरी Travel Guide बताएंगे कि इस खूबसूरत शहर को घूमने का क्या तरीका है। आज हम आपको बताएंगे Varanasi के ट्रांसपोर्टेशन के बारे में कि यहाँ पहुंचा कैसे जाए और Varanasi के अंदर आप कैसे घूम सकते हैं। फिर हम बताएंगे यहाँ के होटल्स के बारे में, यहाँ पे फाइव स्टार कैसे हैं, कौन सा एरिया यहाँ पे सिटी सेंटर है जहाँ पे Hotel लेना आपको सबसे ज्यादा आसान रहेगा, कौन कौन सी अट्रैक्शन है यहाँ पे घूमने वाली, कौन कौन से मंदिर है जहाँ Varanasi में आपको जरूर जाना चाहिए। इसी के साथ साथ मंदिर घूमने के अलावा ऐसी कौन कौन सी एक्टिविटीज हैं जो आपको वहां करनी चाहिए, प्लस Varanasi में सबसे बढ़िया खाने पीने की जगहें। और फिर अंत में हम आपको बताएंगे कि Varanasi आने का आपका खर्चा कितना हो सकता है। इतना ही नहीं, Varanasi के आसपास क्या क्या घूमने की जगहें हैं वो भी आपको इसी वीडियो में बताई जाएगी। तो हमारी ये वीडियो अंत तक देखना और यदि आप नए हैं तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। बस दबाइए लाल बटन और उसी के साथ दबाइए घंटे का निशान। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं Varanasi में पहुंचने की। Varanasi आप तीनों तरीके से आ सकते हैं, बाय प्लेन, बाय ट्रेन या फिर बाय बस या कार। Varanasi आने के लिए सबसे पास वाला एयरपोर्ट है लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट, जो कि Varanasi के सिटी सेंटर से सिर्फ 25 किलोमीटर दूर है। एयरपोर्ट से आपको निकलने के बाद कोई भी शेयर टैक्सी, बस या ऑटो Varanasi के सिटी सेंटर में पहुंचा देगा। अगर आप दिल्ली से Varanasi आ रहे हैं तो आपकी फ्लाइट की टिकट आने और जाने की पड़ सकती है लगभग साढ़े पांच हजार की। Varanasi अगर आप ट्रेन से आना चाहते हैं तो Varanasi का रेलवे स्टेशन है Varanasi जंक्शन, जिसका कोड है बी एस बी। Varanasi में एक दूसरा रेलवे स्टेशन भी है जिसका नाम है Kashi रेलवे स्टेशन। यह दोनों Varanasi के सबसे मुख्य रेलवे स्टेशन है। इन दोनों स्टेशनों से सिटी सेंटर आने के लिए आपको बड़ी आराम से बैटरी वाला रिक्शा या फिर शेयर्ड कैब मिल जाएगी। और दिल्ली से Varanasi की स्लीपर क्लास आपको पड़ सकती है 400 से 500 रुपए की। बस या गाड़ी से आने के लिए Varanasi से सारी मेजर सिटीज से हाईवे कनेक्टेड हैं, जैसे प्रयागराज, चित्रकूट, दिल्ली, लखनऊ, अयोध्या या फिर कानपुर। आप कहीं से भी डायरेक्ट बस करके Varanasi आ सकते हैं। अब Varanasi के अंदर घूमने के लिए सबसे बढ़िया चीज क्या होगी? Varanasi में बैटरी वाली रिक्शा सबसे ज्यादा चलती हैं और क्योंकि यहाँ पे भीड़ बहुत रहती है और यहाँ की गलियां थोड़ी पतली हैं, इसलिए हमारा सजेशन रहेगा कि Varanasi में घूमने के लिए आपको बैटरी वाली रिक्शा ही करनी चाहिए, या फिर आप एक अपनी पर्सनल स्कूटी हायर कर सकते हैं जिससे आप Varanasi की किसी भी जगह पे जा सकते हैं। बस हाँ, स्कूटी पार्किंग की दिक्कत आपको हर जगह मिलेगी। अपनी पर्सनल गाड़ी से Varanasi घूमने का सजेशन हम आपको नहीं देंगे क्योंकि Varanasi की मोस्ट ऑफ the attractions उनकी गलियों में है जहां गाड़ी पहुंचना बहुत मुश्किल है। अब बात करते हैं Varanasi में होटल्स की। Varanasi में आपको फाइव स्टार से लेकर धर्मशालाओं तक सब कुछ रहने को मिलेगा। अब इस मैप में देखिए, Varanasi का सबसे बड़ा सिटी सेंटर है सेंट्रल Varanasi, जहां पे आपको सबसे ज्यादा और सबसे प्रसिद्ध मंदिर और सबसे प्रसिद्ध खाने पीने की जगहें मिलेंगी। सेंट्रल Varanasi में होटल्स आपको धर्मशालाओं के रेट से लेकर थ्री स्टार तक मिलेंगे, जो कि होते हैं पांच सौ रुपए से लेकर तीन हजार रुपए तक। हमारा सजेशन रहेगा कि अगर आप Varanasi अलग अलग मंदिरों के दर्शन करने आ रहे हैं तो सेंट्रल Varanasi में ही रहिएगा। लेकिन अगर आपको फाइव स्टार Hotel के मजे लेने हैं तो आप Hotel ले सकते हैं Varanasi के नॉर्थ पार्ट में। Varanasi के सबसे famous five star hotels north Varanasi में स्थित हैं, जो कि आपको साढ़े तीन हजार से लेकर दस हजार तक मिल सकते हैं। अगर आप होटल्स लेना चाहे तो Varanasi के साउथ पार्ट में भी ले सकते हैं। साउथ Varanasi में आपको अस्सी घाट और रामनगर दोनों जगह घूमने का मौका अच्छी तरह मिल जाएगा। धर्मशाला Varanasi में हर जगह अवेलेबल है। अब ये होटल्स और धर्मशालाएं आप ऑनलाइन ढूंढेंगे कैसे? ये बहुत आसान है, बस गूगल पे लिखें होटल्स इन Varanasi, बहुत सारी मर्चेंट वेबसाइट खुल जाएंगी जो आपको Varanasi में होटल्स दिखा देंगी। किसी भी मर्चेंट वेबसाइट पे जाइए, अपनी मनपसंद डेट डालिए और आपको वहाँ के होटल्स मिल जाएंगे। आप फिल्टर लगा के सबसे सस्ते या फिर फाइव स्टार या फोर स्टार होटल्स भी ढूंढ सकते हैं। Varanasi में धर्मशाला ढूंढने का भी एक अनोखा तरीका है। बस गूगल मैप्स पे जाएं, सबसे पहले लिखें Varanasi. जब Varanasi का नक्शा खुल जाए उसके बाद वहां लिखे धर्मशाला और सर्च पे क्लिक कर दें तो Varanasi में जितनी भी धर्मशालाएं हैं उन सबकी लोकेशंस आपको मिल जाएंगी। बस आप एक एक धर्मशाला पे क्लिक करें और उनको कॉल करके उनके रेट्स ले लें। अब बात करते हैं Varanasi में कौन कौन सी जगहें घूमने के लिए हैं। वैसे तो Varanasi घूमने के लिए इतना बड़ा है कि वहां पर एक महीना भी आपको घूमने के लिए कम लगेगा, लेकिन हम अभी बताने वाले हैं Varanasi में घूमने की सबसे प्रसिद्ध जगहें, जिसमें सबसे पहला आता है Kashi विश्वनाथ जी का मंदिर। यह मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग है और यह मंदिर इक्यावन शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ भी है। Kashi विश्वनाथ मंदिर में आने की कोई फीस नहीं है और यहाँ की टाइमिंग है सुबह चार बजे से लेकर रात को बारह बजे तक और यहाँ पर आप किसी भी सीजन में किसी भी समय आ सकते हैं। फिर आता है यहाँ का दस अश्वमेध घाट। माना जाता है कि ब्रह्मा जी ने शिव जी का स्वागत करने के लिए यहाँ पे दस घोड़ों की बलि चढ़ाई थी, इसीलिए इस घाट का नाम पड़ा है दस अश्वमेध घाट। इसी घाट की सुंदरता की वजह से यह पंक्तियां मशहूर हुई हैं, नीम का पेड़ चंदन से कम नहीं और हमारा Banaras किसी लंदन से कम नहीं। दस अश्वमेध घाट बनवाया गया था बाजीराव पेशवा के द्वारा 1740 में और 1774 में इंदौर की रानी अहिल्याबाई होलकर जी ने इस घाट को दोबारा से बनवाया। दस अश्वमेध घाट में आने की कोई फीस नहीं है और यहाँ की टाइमिंग है सुबह चार बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक। दस अश्वमेध घाट आने का सबसे सही समय है प्रातः काल, क्योंकि शाम को इस घाट में काफी भीड़ होती है। अगर आप Varanasi आए तो अस्सी घाट तो बिल्कुल मिस नहीं करना। अस्सी घाट Varanasi के साउथ में स्थित है। अस्सी घाट ही वो जगह है जहां पर आप गंगा जी में डुबकी लगा सकते हैं और शाम को बोट में बैठ के यहाँ की आरती अटेंड कर सकते हैं। अस्सी घाट में आने की कोई फीस नहीं है और यहाँ की टाइमिंग है सुबह चार बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक। अस्सी घाट के पास ही आपको मिलेगा संकट मोचन हनुमान जी का मंदिर। संकट मोचन हनुमान मंदिर अस्सी घाट के पास पड़ता है और इस मंदिर में संकट मोचन का मतलब है दुखों का नाश करने वाला, जो कि है राम भक्त हनुमान। इस मंदिर में हनुमान जी की प्रतिमा इस तरीके से बनाई गई है कि देखने से ऐसा लगता है हनुमान जी अपने प्रभु राम जी को देख रहे हैं। हर मंगलवार और शनिवार को इस मंदिर में सबसे ज्यादा भीड़ रहती है और उस समय संकट मोचन हनुमान जी के दर्शन करने से आपके सारे संकट दूर हो जाएंगे। इस मंदिर में आने की कोई फीस नहीं है और इस मंदिर की टाइमिंग है सुबह पांच बजे से लेकर रात को दस बजे तक। अब इसके बाद पड़ता है Varanasi में सारनाथ स्तूपा। माना जाता है कि यह स्तूपा बनवाया गया था राजा अशोक द्वारा, जो कि बुद्धा जी का एक रेलिक है और इस स्तूपा के पास आपको अशोका पिलर भी दिखेंगे। यह स्तूपा पर्यटकों के बीच बहुत फेमस है अपने गोल आकार और अपनी लाल ईंटों की वजह से। इस स्तूपा की हाइट है तकरीबन 40.6 मीटर और इसका डायामीटर है तकरीबन 28 मीटर। सारनाथ स्तूपा में आने की टिकट आपको लगेगी दस रुपए की और बच्चों के लिए यह टिकट है पांच रुपए की। और यहाँ की टाइमिंग है सुबह छह बजे से लेकर शाम को छह बजे तक। सारनाथ स्तूपा आने का सबसे सही समय है शाम के समय, जब धूप कम होती है, तभी आप यहाँ पे ज्यादा अच्छी तरह एंजॉय कर पाएंगे। तो अब बात करते हैं Varanasi में खाने पीने की जगहों की। हम सभी जानते हैं कि Varanasi खाने पीने का हब है और दुनिया भर से बहुत दूर दूर से लोग आते हैं Varanasi के पकवानों का मजा लेने। तो Varanasi में कौन कौन सी ऐसी जगहें हैं जहां आपको खाना जरूर चाहिए? सबसे पहले है दीना चाट भंडार। दीना चाट भंडार Varanasi की कम से कम साठ साल पुरानी दुकान है। पहले यहाँ पर सिर्फ एक छोटा सा स्टॉल हुआ करता था और अब देखते ही देखते ये पूरा रेस्टोरेंट बन चुका है। यह जगह आपको गंडोलिया चौक Varanasi के पास मिलेगी और यहाँ पे खाने का खर्चा आपका हो सकता है तकरीबन डेढ़ सौ से दो सौ रुपए पर हेड। दीना चाट भंडार आने की टाइमिंग है दोपहर को दो बजे से रात को साढ़े दस बजे तक। दीना चाट भंडार के साथ साथ यहाँ का Kashi चाट भंडार भी काफी प्रसिद्ध है। कहा जाता है कि Kashi चाट भंडार के प्रसिद्ध होने का राज है यहाँ की कुल्फी। Kashi चाट भंडार की टाइमिंग है दोपहर के सवा एक बजे से लेकर रात को दस बजे तक और यहाँ भी आपको खाने पीने का खर्चा हो सकता है सौ से डेढ़ सौ रुपए पर हेड। अब अगले नंबर पे हम बात करेंगे उस जगह की जिसने India में सबसे पहला पिज्जा बनाया था। जी हाँ, वो Banaras में ही है और उस जगह का नाम है पिजेरिया और ये शुरू हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। पिजेरिया की टाइमिंग है सुबह सात बजे से लेकर रात को दस बजे तक और पिजेरिया है Varanasi के अस्सी घाट पे। अब Banaras आए और Banaras का पान नहीं खाया तो क्या खाया? तो अब हम आपको लेके चलेंगे गामा पान भंडार। Banaras में यही पान फेमस है गामा पान भंडार का। गामा पान भंडार के साथ साथ केशव पान भंडार और चौरसिया पान भी बहुत फेमस है। यह दुकानें भी लगभग तीस से चालीस साल पुरानी है और यहाँ पर आप जिस तरीके का पान चाहें उस तरीके का पान आपको मिलेगा। कहते हैं कि यहाँ का पान इतना बढ़िया होता है कि बस मुंह में डालो और मुंह में ही घुल जाता है। गामा पान भंडार के पान की शुरुआत होती है सात रुपए से लेकर और यहाँ की टाइमिंग है सुबह नौ बजे से रात को दस बजे तक। ऐसे ही केशव पान भंडार और चौरसिया पान की टाइमिंग है सुबह नौ बजे से रात को दस बजे तक। अब खाने के बाद समय आता है पीने का। तो Varanasi की मिश्राम्बू ठंडाई को हम कैसे भूल सकते हैं? भारत की सबसे पहली ठंडाई की दुकान जो खुली थी उन्नीस सौ चौबीस में। यहाँ की ठंडाई के दाम आपके शुरू हो जाएंगे सौ रुपए से। यहाँ आपको कई तरीके की ठंडाई पीने को मिलेंगी, लेकिन यहाँ पे सबसे फेमस है मटका ठंडाई। मटका ठंडाई में बादाम, पिस्ता, अलग अलग तरीके के ड्राई फ्रूट्स और फ्लेवर्स मिलाते हैं और इस ठंडाई को पीने का आनंद कुछ और ही है। और यहाँ की टाइमिंग है सुबह ग्यारह बजे से लेकर शाम को दस बजे तक। पे खाने और ठंडाई के बाद अगर आपने मीठा नहीं खाया तो कुछ नहीं खाया। तो मीठे में बारी आती है Varanasi के फेमस मलाइयों की, जिसे कुछ जगह पर मक्खन मलाई भी कहा जाता है। मलाइयो केसर, दूध, मक्खन और ड्राई फ्रूट्स का मिश्रण होता है। और मलाइयो की Varanasi में सबसे पुरानी दुकान है श्रीजी स्वीट्स एंड मिल्क। यह दुकान लगभग डेढ़ सौ साल पुरानी है और यह दुकान Varanasi के साथ साथ पूरी दुनिया भर में बहुत प्रसिद्ध है। अगर आप Varanasi आए तो यहाँ आके मलाइयो जरूर टेस्ट करिएगा। श्रीजी स्वीट्स एंड मिल्क आपको पड़ेगा चौखंबा Varanasi के पास। यहाँ पे मलाइयो आपको तकरीबन मिलेगी चार सौ रुपए पर केजी के हिसाब से और इस दुकान की टाइमिंग है सुबह आठ बजे से रात को ग्यारह बजे तक।
अब बात करते हैं Varanasi में कौन कौन सी स्पेशल एक्टिविटीज है जो आपको जरूर करनी चाहिए। सबसे पहले है Varanasi की बोटिंग। अस्सी घाट पे बोट पे बैठ के गंगा आरती देखने का अलग ही आनंद है। अगर आप Varanasi आ रहे हैं तो गंगा पे बोटिंग करना तो जरूर बनता है और हमारा सजेशन रहेगा कि वो आप अस्सी घाट पे करें और वहां आप पहुंचे शाम को छह बजे, ताकि आप बोटिंग करते करते Varanasi की गंगा आरती भी देख पाए। ये गंगा आरती आप दस अश्वमेध घाट पे भी देख सकते हैं। इसी के साथ साथ आप Varanasi में अलकनंदा क्रूज का भी आनंद ले सकते हैं। अलकनंदा क्रूज में एक बड़ी शिप होती है जो आपको एक ही ट्रिप में Varanasi के सबसे फेमस घाट दिखाती हुई चलती है और साथ ही साथ वहां पर आपको इन घाटों के बारे में सारी इंफॉर्मेशन दी जाती है। ये क्रूज आपको पड़ेगा तकरीबन 900 से हजार रुपए का। तो Varanasi की ये सारी जगहें घूमने के लिए आपको Varanasi में तकरीबन लग सकते हैं तीन रातें चार दिन। अब Varanasi में ये पूरा ट्रिप करने का आपका खर्चा कितना आ सकता है, तो बात करते हैं Varanasi के एक्सपेंस की। ट्रांसपोर्टेशन के लिए अगर आप Varanasi प्लेन से आ रहे हैं तो आपका खर्चा हो सकता है साढ़े पांच हजार रुपए। अगर आप ट्रेन से आ रहे हैं तो चार सौ से हजार रुपए की आप ट्रेन की टिकट ले सकते हैं। Hotel हम यहाँ पे लगाते हैं एवरेज आठ सौ रुपए का। अट्रैक्शंस यहाँ पे ऑलमोस्ट फ्री हैं। एक्टिविटी में आपको पांच सौ रुपए लग सकते हैं और खाने पीने का आपका यहाँ पे खर्चा होगा अठारह सौ से दो हजार। तो टोटल आपका खर्चा Varanasi का हो सकता है फ्लाइट से 8600 और अगर आप ट्रेन से आ रहे हैं तो आपका खर्चा होगा 3500 रुपए। तो ये थी हमारी Varanasi की शॉर्ट गाइड। I hope आपको वीडियो पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो लाइक का बटन जरूर दबाएं और यदि आप नए हैं तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। बस दबाइए लाल बटन और उसी के साथ दबाइए घंटे का निशान। और इस वीडियो के लिए हमारा कमेंट कॉन्टेस्ट का क्वेश्चन ये है कि इसके अलावा अगर आपको लगता है कि Varanasi घूमने जाने के लिए कोई इन्फॉर्मेशन जरूरी है तो हमारे कमेंट में जरूर लिख के बताएं। आपको बताइए जो हमारी मेंबरशिप लेता है वो खेल सकता है हमारा कमेंट कॉन्टेस्ट, जिसमें एक महीने में सबसे ज्यादा और सबसे सही कमेंट करने पे आपको मिलेंगे कपल मूवी टिकट्स या फिर equivalent Paytm cash absolutely free. तो हमारी मेंबरशिप लीजिए और कमेंट कॉन्टेस्ट खेलते रहे। It was very nice to be with you again. Be well. नमस्ते।